Hello friends, once again welcome back to our channel Pharma Gyan and today we will discuss about side effects of diclofenac medicine. Diclofenac is a non-steroidal anti-inflammatory drug. तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Pharma Gyan पर। और आज हम बात करने वाले हैं diclofenac, जो आप जनरली या फिर over the counter medicine pain relieving agent में यूज़ करते हो, उसके side effects क्या-क्या होते हैं उसके बारे में। Friends, if you are new to our channel, please don't forget to like, share and subscribe our channel Pharma Gyan. Let's continue the video. So diclofenac क्या है, क्या यूजेस हैं? Diclofenac एक non steroidal anti inflammatory drug है। इसके जो यूजेस हैं वो जो बॉडी में इन्फ्लामेशन कॉजिंग एजेंट्स होते हैं या सब्सटेंसेस होते हैं उनको रिड्यूस करके पेन को कम करता है। Diclofenac is use to treat mild to moderate pain और signs and symptoms of osteoarthritis and rheumatoid arthritis. तो ये जनरली diclofenac का एक छोटा सा शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है। आपको डिटेल्स में अगर diclofenac क्या है, उसके यूजेस क्या हैं, कौन-कौन से डोसेस फॉर्म्स हैं, उसकी डिटेल्स चाहिए तो आप आई बटन पर जो लिंक दिया गया है उस पर जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। सो diclofenac के side effects क्या-क्या होते हैं वो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो diclofenac के जनरल side effects में हाइप्स, जैसे हाइप्स होते हैं, ये इस टाइप के जो आपकी बॉडी पर जो मार्क्स होते हैं इनको हाइप्स बोलते हैं। हाइप्स होते हैं डिफ़िकल्ट इन ब्रीथिंग, मतलब सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है आपको, स्वेलिंग इन योर फेस और थ्रोट और सीवियर स्किन रिएक्शन। तो जैसे फेस पर ये स्वेलिंग हो सकती है आपको, थ्रोट में भी स्वेलिंग्स हो सकती हैं, गले में सोर थ्रोट हो सकता है आपको, फीवर भी आ सकता है अगर side effects आपको होते हैं तो। जनरली side effects सभी को नहीं होते हैं, लेकिन अगर diclofenac के side effects होते हैं तो ये ये सिम्टम्स आपको देखने को मिल सकते हैं। सारे सिम्टम्स सभी में नहीं मिलेंगे, कोई एक दो सिम्टम्स ही जनरली आते हैं। सोर थ्रोट आपको हो सकता है, जो आईज हैं उनमें बर्निंग सेंसेशन आपको फील हो सकता है, स्किन पेन हो सकता है, रेड और purple skin rashes with blistering and peeling. Get emergency medical help if you have signs of heart attack और stroke, chest pains spreading to your jaw और shoulder, sudden numbness और weakness on one side of the body, slurred speech, feeling short of breath. अगर आपको हार्ट अटैक जैसे सिम्टम्स होते हैं, जो सिम्टम्स मैंने इसमें बताया है, जैसे कि चेस्ट पेन होता है जो कि आपके जॉ और शोल्डर्स की तरफ स्प्रेड हो रहा है, सडन नमनेस और वीकनेस होती है आपकी बॉडी में, स्लर्ड स्पीच और फीलिंग शॉर्ट ऑफ ब्रीथ, अगर ऐसा होता है तो आप इमरजेंसी मेडिकल हेल्प ले सकते हैं या फिर आपकी जो नियरेस्ट हॉस्पिटल है उसमें जाकर जा सकते हैं डॉक्टर के पास में। और अदर side effects कौन-कौन से हैं, तो ऐसा अगर और जो side effects मैं यहाँ पर बता रहा हूँ उसमें आपको जो मेडिसिन आप ले रहे हो जैसे diclofenac, तो उसको तुरंत लेना बंद करें। और ये कौन-कौन से सिम्टम्स हैं जिसमें आपको तुरंत बंद करना चाहिए मेडिसिन, जैसे कि the first sign of any skin rash no matter how mild, मतलब स्किन रैशेस अगर आपको होते हैं तो आपको तुरंत मेडिसिन लेना बंद कर देना चाहिए। फ्लू लाइक सिम्टम्स जैसे अगर आपको लग रहे हैं, सर्दी जुकाम लग रहा है, तो भी आपको बंद कर देना चाहिए।
हार्ट प्रॉब्लम्स अगर आपको लगती हैं, हार्ट अटैक से रिलेटेड या हार्ट से कोई भी इश्यूज आपको लगते हैं, अगर आप diclofenac लेते हो तो आपको तुरंत मेडिसिन बंद कर देनी चाहिए। एग्जाम्पल में जैसे हार्ट अटैक या हार्ट से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है, swelling, rapid weight gain, feeling short of breath, और भी सिम्टम्स मैंने जो अर्लियर बताए हैं आपको, वो कुछ भी अगर आपको लगता है तो आपको diclofenac तुरंत बंद कर देना चाहिए और इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाना चाहिए। किडनी प्रॉब्लम्स, लिटिल और no urinating, painful और difficult urination, swelling in your arms और लेग्स, फीलिंग टायर्ड और शॉर्ट ऑफ ब्रीथ। तो किडनी प्रॉब्लम्स जैसे कि यूरिनेशन में प्रॉब्लम होना है, पेनफुल यूरिनेशन होना है, या फिर जो आपका यूरिन है वो बहुत कम आ रहा है तो भी आपको बंद करना है। Liver problems, nausea, diarrhoea, stomach pain, upper right side tiredness, itching, dark urine, jaundice, ये सब भी प्रॉब्लम्स हैं तो भी आपको बंद कर देना चाहिए। Signs of stomach bleeding, bloody और टेरी स्टूल्स को, कफिंग अप ब्लड और vomit that looks like coffee grounds. तो जैसे अगर स्टोमक ब्लीडिंग होती है या इंटेस्टिनल ब्लीडिंग होती है तो आपका जो कफ है उसमें या फिर आपकी जो वॉमिट होती है उसमें भी ब्लड आएगा, या फिर आपके जो स्टूल्स हैं उसमें भी ब्लड आएगा, तो वो सब आपके जो साइंस हैं वो स्टोमक या इंटेस्टिनल ब्लीडिंग के हैं। तो ये जो side effects हैं उनमें आपको इमीडिएटली diclofenac बंद कर देनी चाहिए और डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। कॉमन diclofenac side effects कौन कौन से हैं वो हम देख लेते हैं। जैसे इंडाइजेशन है, gas, nausea, vomiting, stomach pain, ये आपको हो सकते हैं। डायरिया, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, आपको हेडेक, डिजीनेस, ड्रोसीनेस हो सकता है। एबनॉर्मल लैब टेस्ट, अगर जो लैब टेस्ट आप करवाते हैं ब्लड टेस्ट, तो उसमें एबनॉर्मलिटीज़ अगर आती हैं तो वो हो सकता है। Itching, sweating, stuffy nose, increase blood pressure और स्वेलिंग और पेन इन योर आर्म्स और लेग्स, ये सब कॉमन side effects हैं diclofenac के। जनरली सारे जो side effects या फिर ये जो सिम्टम्स मैंने बताए वो सब एक ही साथ में नहीं आते हैं, एक दो तीन side effects ऐसे हैं जो आपको अपीयर होते हैं। सारे side effects आपको नहीं दिखेंगे सभी में। तो पर्सन वाइज वेरी करता है कौन सा साइड इफेक्ट कौन से पर्सन में हो सकता है। So thanks for watching Pharma Gyan. Please don't forget to like, share and subscribe our channel Pharma Gyan.